उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हनुमान जी को दलित क्या बता दिया, मानो उसके बाद तो विवाद थमने का नाम ही नहीं ले रहा। हनुमान जी पर BJP के नेताओं के बयानबाजी करने का सिलसिला अब तक जारी है। हनुमान जी की जाति को लेकर भारतीय जनता पार्टी के ही नेता आमने सामने हैं। एक ओर जहां सीएम योगी आदित्यनाथ बजरंग बली को दलित बता रहे हैं, वहीं MODI सरकार में मंत्री सत्यपाल मलिक का कहना है कि हनुमान जी आर्य थे। केंद्रीय मंत्री सत्यपाल मलिक ने कहा कि भगवान राम और हनुमान जी के युग में कोई जाति व्यवस्था नहीं थी, इसीलिए हनुमान जी आर्य थे। गौरतलब है कि अलवर जिले के मालाखेड़ा में एक सभा को संबोधित करते हुए योगी आदित्यनाथ ने बजरंग बली को दलित, वनवासी, गिरवासी और वंचित करार दिया था। योगी ने कहा कि बजरंग बली एक ऐसे लोक देवता हैं जो खुद वनवासी हैं, गिरवासी हैं, दलित हैं। योगी के इस बयान को शारदा पीठाधीश्वर शंकराचार्य स्वरूपानंद सरस्वती ने पाप बताया है। उन्होंने कहा कि हनुमान जी को दलित कहना अपराध है। इसी फहरिस्त में कैसरगंज से बाहुबली BJP सांसद बृजभूषण शरण सिंह का कहना है कि इस समय हनुमान जी की चर्चा चारों तरफ हो रही है। यह हनुमान और राम जी की सेना है। अगर मैं उस समय कुश्ती संघ का अध्यक्ष होता तो बिना मेरी परमिशन के हनुमान जी कहीं नहीं जा पाते और हनुमान जी भी मेरा हर आदेश मानते। गोंडा के नंदिनी नगर महाविद्यालय में आयोजित सीनियर नेशनल कुश्ती चैंपियनशिप के उद्घाटन कार्यक्रम के दौरान BJP सांसद ने यह बात कही। वहीं उन्होंने कहा कि बजरंगियों से देश के कुछ लोग घबरा गए हैं, इसीलिए बजरंग बली को लेकर उनकी बात को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है। Bureau report, national Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।